सावनेर तालुका में कोरोना का प्रभाव बढ़ रहा है और प्रशासन लोगों को टीकाकरण के लिए अधिक प्रोत्साहन देने की कोशिश कर रहा है। लोग कोविड 19 के दिशा निर्देशों का पालन करें, मास्क का उपयोग करें। इस उद्देश्य से सभी टीकाकरण केंद्रों पर तहसील कार्यालय और सामाजिक संगठनों की पहल से मुफ्त में मास्क वितरित किया जा रहा है। वहीं जिन गाँवों में कोरोना से अधिक रोगी है, वहाँ भी मुफ्त मास्क उपलब्ध कराए जा रहे हैं। ऐसी जानकारी तहसीलदार सतीश मासाळ ने दी।
तहसीलदार सतीश मासाय इन्होंने सभी धर्मांध संगठनों और कुछ उद्योगों को की गई अपील के अनुसार मानव रूहानी मिशन इन्होंने दस हजार मास्क, भारतीय स्टेट बैंक द्वारा तीन हजार, अन्य उद्योजकों द्वारा दो हजार, बैडमिंटन क्लब के कार्यकर्ताओं द्वारा दो हजार मास्क, ऐसे कुल मिलाकर सत्रह हजार मास्क तालुका में वितरित किए गए। सामाजिक प्रतिबद्धता के रूप में सावनेर बैडमिंटन क्लब ने वितरण के लिए 2000 मास्क प्रदान किए। कोरोना की दूसरी लहर पूरे भारत में फैल गई है और रोगियों की संख्या भी तेजी से बढ़ रही है। इसमें मरने वालों की संख्या में भी वृद्धि हुई है। इस पर अंकुश लगाने के लिए राज्य सरकार ने पिछले एक महीने से एक बार फिर से सख्त लॉकडाउन कर दिया है, लेकिन इन सब के बावजूद नागरिक बिना मास्क के घूम रहे हैं। नगर पालिका भी बिना मास्क वाले लोगों पर आर्थिक दंड लगा रही है, लेकिन फिर भी कोई सुधार नहीं हो रहा है। इन सारी चीजों को देखते हुए सरकार और स्थानीय सावनेर बैडमिंटन क्लब और अन्य लोगों ने मास्क के बिना घूम रहे लोगों में मास्क वितरित करना शुरू किया। मंगलवार को सावनेर गांधी चौक यहाँ उप विभागीय अधिकारी अतुल म्हेत्रे, तहसीलदार सतीश मासाय, पुलिस उप विभागीय अधिकारी अशोक सरमकर, सावनेर पुलिस निरीक्षक मारुति मुळक, नायब तहसीलदार गजानन जवादे, पुलिस उप निरीक्षक Satish Patil, head constable Borkar, club के सदस्य एडवोकेट शैलेश जैन, एडवोकेट भोजराज सोनकुसरे, प्रकाश बालपांडे, पूर्व नगर सेवक लक्ष्मीकांत देवटे, डॉक्टर सचिन घटे, पत्रकार विजय पांडे, पीयूष झिंझुवाड़िया और तहसील व नगर परिषद के कर्मचारी इस वक्त प्रमुखता से उपस्थित थे। बीसीएन न्यूज के लिए सावनेर से किशोर ढुंडुले की रिपोर्ट।